दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 26 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आप लोग ध्यान से पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा और 26 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये वीडियो रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, कौन से ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है? देखिए, आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शुक्र को दोस्तों पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में अमेजन नदी बहती है? दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्राजील में। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, लावणी लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? लावणी लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महाराष्ट्र, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा, ये आपको याद रखना है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फोर है, धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा तमिल, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विधायिका को किस प्रकार की सरकार में कार्यपालिका से अधिक प्राथमिकता मिलती है? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संसदीय सरकार, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। प्यारे दोस्तों, दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी Master PDF है, अगर आप लोगों ने अभी तक इसको नहीं लिया है, इस नंबर को नोट कर लीजिए, इस पर Message कर देना। एक सौ अस्सी रुपये आपको पेड करने होंगे इस PDF के लिए। इसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, पूरी लाइफ टाइम के लिए आपके पास ये PDF रहेगी। अगर आप चाहते हैं बीस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स की PDF को लेना, जिसमें दस हज़ार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर्स होंगे SSC के सभी एग्जाम्स के, तो वो भी PDF इसी में मिल जाएगी, बट उसके लिए आपको अलग से पचास रुपये देने होंगे। ठीक है, यानी कि दो सौ तीस रुपये में आपको सारी PDF मिल जाएगी और कंप्लीट सिलेबस रहेगा, इससे बाहर गारंटी के साथ में कुछ नहीं जाएगा। तो आप हमें Message कर लेना इस नंबर पे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। छठा क्वेश्चन है, अनवार ए सुलेही ग्रंथ किसका अनुवाद है? सही आंसर रहेगा दोस्तों पंचतंत्र का, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। सातवां क्वेश्चन है, मसाई निम्न में से किस देश की जनजाति है? मसाई निम्न में से किस देश की जनजाति है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा केनिया, यानी कि ए करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बलुआ पत्थर किस प्रकार की चट्टान है? बलुआ पत्थर किस प्रकार की चट्टान है? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अवसादी चट्टान, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, किस ग्रह को बोना ग्रह माना जाता है? किस ग्रह को बोना ग्रह माना जाता है? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों प्लूटो को बोना ग्रह माना जाता है। नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, तुंगभद्रा नदी का प्राचीन नाम क्या था? दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पंपा, यानी कि A is the right answer. ग्यारहवां क्वेश्चन है, गिर राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? गिर राष्ट्रीय उद्यान मेरे प्यारे दोस्तों ये प्रसिद्ध है एशियाई शेर के लिए, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? पारुसिनी, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा बारहवें क्वेश्चन का सही आंसर। दाचीगाम अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक भी करते रहिए और शेयर भी करते रहना अपने सभी दोस्तों के साथ में ग्रुप्स में। दाचीगाम अभ्यारण्य दोस्तों ये है जम्मू कश्मीर में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत और भूटान के बीच की सीमा कितने भारतीय राज्यों से लगती है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों चार राज्यों से, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निजी क्षेत्र में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ निर्माणाधीन है? सही आंसर रहेगा कोची, यानी कि A is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, भारत की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा दोस्तों है एयर इंडिया। सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शेर शाह ने, यानी कि D is the right answer.
किस नदी को नर्मदा की हैंडमेड हैंडमेड भी के रूप में भी जाना जाता है? किस नदी को नर्मदा की हैंडमेड के रूप में भी जाना जाता है? सही आंसर रहेगा ताप्ती नदी को, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा दोस्तों। उन्नीसवां क्वेश्चन है, गहिरा माथा अभ्यारण्य उड़ीसा में किसके लिए एकमात्र अभ्यारण्य है? सही आंसर रहेगा दोस्तों कछुए के लिए, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा उत्तराखंड में, यानी कि B is the right answer. इक्कीसवां क्वेश्चन है, सांबर झील किस राज्य में स्थित है? सांबर झील किस राज्य में स्थित है? इक्कीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजस्थान में, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। बाईसवां क्वेश्चन है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क किस भारतीय राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क किस भारतीय राज्य में स्थित है? सही आंसर रहेगा केरल में, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा पर्यटक आकर्षण स्थल है। सही आंसर रहेगा रोहतांग दर्रा, यानी कि B is the right answer. Question number चौबीस है, विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली कहाँ स्थित है? विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा दोस्तों असम में, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा दोस्तों कर्नाटक में। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा धूपगढ़, यानी कि A is the right answer.
अब देखिए इस वीडियो में थे हमारे 26 क्वेश्चन आंसर्स। आप लोगों ने 26 में से कितने सही किए हैं कमेंट बॉक्स में सबसे पहले अपना स्कोर बता दीजिए। रावी नदी का वैदिक नाम क्या है, ये एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study App नहीं Download किया है तो इसको Download कर लीजिए। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिलती है सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही कम प्राइस में, एक बार विजिट करके देख लेना। और ये हमारी जो बेस्ट PDF है दोस्तों, Master PDF, ये आप ले सकते हैं मात्र मात्र वन एट्टी रुपीज़ में। दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स हैं दोस्तों और सारे के सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर्स हैं, आपको अलग से कोई भी PDF लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, सात सौ नहीं है, वन एट्टी रुपीज़, एक सौ अस्सी रुपये के हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके अलावा आपको दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स पी वाई क्यूज़ भी मिल जाए तो यही PDF आपको बीस हज़ार क्वेश्चंस की मिल जाएगी और वो मिलेगी आपको कितने में, वन एट्टी में नहीं मिलेगी, वो मिलेगी टू थर्टी में, यानी कि पचास रुपये एक्स्ट्रा देके आप दस हज़ार पी वाई क्यूज़ भी ले सकते हैं। ठीक है, आपकी मर्जी, आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे Message करके PDF ले सकते हैं। Message कर लेना जब भी आपको PDF लेनी होगी, डिटेल बाद में उसी पे बता दी जाएगी। सेशन अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।